Hi guys, welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Amazon GST invoice discount के बारे में। जी हाँ, तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अमेजोन से आप जो भी प्रोडक्ट्स मंगवाते हैं उसके ऊपर 28% तक कैसे आप लोग जो है जीएसटी क्लेम कर सकते हैं अपने बिजनेस के लिए। वैसे इसके पहले मैंने फ्लिपकार्ट के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, अगर आप लोगों ने चेकआउट नहीं किया, कल ही हम लोगों ने बात की थी, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो देखिए, फ्लिपकार्ट और अमेजोन का दोनों का ही प्रोसेस डिफरेंट डिफरेंट है। अमेजोन का थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि कौन से प्रोडक्ट्स के ऊपर ये जो आपको डिस्काउंट है या फिर जीएसटी जो क्रेडिट है बेसिकली वो आपको अवेल हो जाएगा, प्लस कैसे आपको अवेल करना है अमेजोन बिजनेस अकाउंट के थ्रू, क्या क्या चेंजेस होंगे जैसे आप अपने नॉर्मल अकाउंट को अमेजोन बिजनेस के अंदर कन्वर्ट करेंगे, प्लस कहाँ पे आपको gst invoice जो है कैसे आपको ऑर्डर प्लेस करना है, कैसे आपको इनवॉइस डाउनलोड करना है, और ये जो जीएसटी का क्रेडिट है आपको अपने जीएसटी पोर्टल के अंदर कैसे क्रॉस चेक करना है, इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग यहाँ पे जो है अमेजोन बिजनेस या फिर जीएसटी को लेकर कोई भी कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो लिंक जो है मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे आप वन टू वन हमारे कंसल्टेंट के साथ में कॉल पे बात करके अपनी सारी क्वेरीज का रिजोल्यूशन ले सकते हैं। गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि आप जीएसटी का जो क्रेडिट है वो किन प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लेम कर सकते हैं। तो देखिए, लीगली आप केवल उन्हीं प्रोडक्ट्स के ऊपर क्लेम कर सकते हैं जो प्रोडक्ट्स आप बिजनेस के लिए यूज में ले रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए मोबाइल फोन्स हो गए, लैपटॉप्स हो गए, अपने ऑफिस का फर्नीचर, चेयर, टेबल, कुर्सी वगैरह हो गया, फैंस वगैरह हो गए, या कोई भी अदर बिजनेस की ऐसी एसेट्स जिसका जो पूरा पर्पस है वो केवल आप बिजनेस के यूज में लेने वाले हो। वैसे आप जो है पर्सनल प्रोडक्ट्स के ऊपर भी ले सकते हो, लेकिन लीगली जो है आप जीएसटी का क्लेम जो है उसके लिए अलाउ नहीं होता। बाकी अगर आप कोई प्रोडक्ट जो है अमेजोन से यहाँ पे पर्सनल यूज के लिए भी मंगवाते हो तो उसके ऊपर भी आपको जीएसटी का क्रेडिट यहाँ पे मिल जाता है। सो गाइस अब बात करते हैं कि यहाँ पे अमेजोन के ऊपर आपको जीएसटी का इनवॉइस जो डिस्काउंट है या फिर जो क्रेडिट है वो आपको कैसे मिलेगा। तो देखिए, इसके लिए सिंपली चाहिए आपको अमेजोन का बिजनेस अकाउंट और उसके लिए चाहिए आपको एक जीएसटी का रजिस्ट्रेशन नंबर। तो देखिए गाइस, यहाँ पे डेडिकेटेड जो है अमेजोन ने एक वेब पेज दिया हुआ है, ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, business dot Amazon dot in. तो गाइस यहाँ पे आपको अपना एक अकाउंट जो है यहाँ पे free of the cost create करना है और उसके लिए चाहिए सिंपली आपको अपना एक जीएसटी नंबर। तो यहाँ पे क्रिएट ए फ्री अकाउंट का टैब दिया हुआ है। तो गाइस जैसे आप अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं तो मैं आपको स्क्रीन के सामने दिखाना चाहूंगा। जैसे आप देख सकते हैं ये मेरा एक ऑलरेडी मेरी कंपनी के नाम पे एक अमेजोन का बिजनेस अकाउंट यहाँ पे दिया हुआ है। तो गाइस आपको अपनी कंपनी के नाम पे यहाँ पे अमेजोन का बिजनेस अकाउंट इस तरह से मिल जाता है। यहाँ पे आपके पास में दो ऑप्शन है, या तो आप इस लिंक के थ्रू एक नया अमेजोन का बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या फिर सिंपली आपका जो पर्सनल अकाउंट दिया हुआ है उसको भी आप अमेजोन बिजनेस अकाउंट के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको थोड़े से डिफरेंस बताना चाहूंगा कि आप पर्सनल अकाउंट को आप कन्वर्ट करेंगे या एक नॉर्मल बिजनेस अकाउंट भी होगा तो उसके दोनों के अंदर डिफरेंस क्या रहेगा। तो गाइस यहाँ पे डिफरेंस ये रहता है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर मैं कोई भी प्रोडक्ट को यहाँ पे ओपन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे प्राइसिंग के अंदर दो चीजें दिखाता है।
एक दिखाता है एक्सक्लूडिंग जीएसटी, एक दिखाता है इंक्लूडिंग जीएसटी। तो अगर आप एक नॉर्मल अमेजॉन अकाउंट से इस चीज़ को एक्सेस कर रहे होंगे तो आपको जो प्राइसिंग दिखाएगा वो forty seven thousand triple nine की दिखाएगा आईफोन 12 के ऊपर। लेकिन अगर मैं एक अमेजॉन बिजनेस अकाउंट से इस चीज़ को यहाँ पे एक्सेस कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे दो प्राइसिंग दिखाने वाला है। यानी अगर विदाउट जीएसटी की बात करूँ, यानी कि इसके अंदर पूरे आठ हज़ार रुपये का जीएसटी एडेड है इस आईफोन के अंदर। तो ये चालीस हज़ार छह सौ सत्तर जो है यहाँ पे एक ग्रॉस वैल्यू है और इसकी जो टोटल वैल्यू है इंक्लूडिंग द जीएसटी वो forty seven thousand triple nine की है। साथ में गाइस आप यहाँ पे साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा gst invoice. तो गाइस ये चीज जहां पे लिखी हुई होगी वहीं पे केवल आपका जीएसटी का इनवॉइस अवेलेबल होता है। अब गाइस कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे भी होते हैं जिसके ऊपर आपको जीएसटी का क्रेडिट नहीं मिल पाता है। जैसे आप ये वाला देख सकते हैं, ये एक वायरलेस माइक है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ लिखा हुआ है GST credit is not available. इसका मतलब है इस प्रोडक्ट के ऊपर कोई भी जीएसटी का क्रेडिट आपको नहीं मिलेगा। तो गाइस आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे मैं मोबाइल फोन भी यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं जो मेरे को सारी प्राइसिंग दिखा रहा है उसके अंदर एक्सक्लूडिंग जीएसटी दिखा रहा है और इंक्लूडिंग जीएसटी, यानी जीएसटी का जो कंपोनेंट है वो हर प्रोडक्ट के अंदर यहाँ पे डिफरेंट दिखा रहा है जहां जहां पे भी जीएसटी अवेलेबल हो सकता है। अब गाइस बात करते हैं कि हमें यहाँ पे अमेजॉन के ऊपर अपने जीएसटी का ऑर्डर यहाँ पे कैसे प्लेस करना है। तो गाइस फॉर एन एग्जांपल मैं इस एप्पल आईफोन 12 को यहाँ पे ऑर्डर को यहाँ पे परचेस करना चाहता हूँ, तो ये मैंने यहाँ पे सिंपली ऐड टू कार्ट कर दिया। तो गाइस जैसे यहाँ पे मैं प्रोसीड करूंगा तो सबसे पहले यहाँ पे पूछता है बिजनेस ऑर्डर इन्फॉर्मेशन। तो अगर आपका कोई भी पीओ नंबर है, जैसे अगर आप कोई बड़ी कंपनी होती है उसका एक पीओ नंबर होता है, तो अगर आप ऑप्शनल है ये बेसिकली अगर आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, वरना सिंपली कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो थोड़ा सा इंटरफेस आपको अलग मिलेगा as compare to normal account. Guys यहाँ पे आपको जो पेमेंट के ऑप्शन मिलेंगे वो नॉर्मली मिलेंगे। इवन कार्ड के ऊपर अगर कोई भी डिस्काउंट चल रहा है, जैसे कि अभी यहाँ पे अमेजन इंडिया की सेल चल रही है, तो आप देख सकते हैं एसबीआई कार्ड के ऊपर यहाँ पे टेन परसेंट का ऑफ मिल रहा है। तो कार्ड के ऊपर जो नॉर्मली डिस्काउंट रहता है वो यहाँ पे आपको मिलेगा, उसके अंदर यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं होंगे, वो नॉर्मली आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हैं जब आप यहाँ पे फाइनल चेकआउट करेंगे रिव्यू ऑर्डर के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दो चीजें मिलने वाली है। एक मिलेगा आपका शिपिंग एड्रेस, एक मिलेगा आपका पेमेंट का बिलिंग का एड्रेस, एक मिलेगा आपको इनवॉइस बिलिंग का एड्रेस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो जीएसटी नंबर होगा वो इनवॉइस बिलिंग एड्रेस के अंदर यहाँ पे मेंशन होगा। और साथ में गाइस यहाँ पे एक और चीज बताना चाहूंगा, आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पे सेम होना चाहिए, मतलब जिस जगह का जीएसटी नंबर है वही जगह पे आप यहाँ पे डिलीवरी ले सकते हैं, मतलब सेम स्टेट होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि मान लीजिए आप राजस्थान का जीएसटी नंबर डाल रहे हैं और दिल्ली के अंदर आप डिलीवरी लेना चाहते हैं, तब उस केस में आपको जीएसटी का क्रेडिट यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर आप राजस्थान का जीएसटी नंबर डाल रहे हैं अपनी किसी भी फर्म का, तो उसकी डिलीवरी भी जो है राजस्थान के किसी भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहाँ पे होनी चाहिए, तभी जाके आपको यहाँ पे जो है अपना जीएसटी का जो क्रेडिट है वो आपको मिल पाएगा। अब गाइस बात करते हैं कि बेसिकली यहाँ पे आपको जीएसटी का क्रेडिट जो है अगर मिलेगा तो उसका जो इनवॉइस है आप वो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपका जो भी यहाँ पे ऑर्डर होगा विद इन द आफ्टर, जैसे आपका ऑर्डर वगैरह डिस्पैच होता है तो यहाँ पे आपको एक इनवॉइस का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे रिक्वेस्ट इनवॉइस या फिर इनवॉइस वन का एक यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाने वाला है। तो जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जीएसटी का जो इनवॉइस है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है और साथ में जब प्रोडक्ट डिलीवर होता है तो उसके साथ भी ये सेम इनवॉइस यहाँ पे आपको एज ए कॉपी मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जिसने भी यहाँ पे सोल्ड आउट किया है, जो भी कंपनी ने सोल्ड आउट किया आपको ये टेबल, उसका यहाँ पे सिंपली नाम लिखा होता है, उसका खुद का जीएसटी नंबर दिया होता है। और नीचे अगर आप देखेंगे बिलिंग एड्रेस के अंदर यहाँ पे साइट के अंदर, तो यहाँ पे आपकी कंपनी का नाम लिखा होगा, उसका जीएसटी नंबर लिखा होगा, उसका स्टेट का कोड लिखा होगा। फिर थोड़ा सा अगर आप नीचे जाएंगे तो गाइस यहाँ पे आपको प्राइस मिल जाएगी कि उस यूनिट की क्या प्राइस है, प्लस उसके अंदर कितना टैक्स का अमाउंट यहाँ पे इंक्लूडेड है। तो वो जो भी आईजीएसटी होगा या एसजीएसटी होगा या सीजीएसटी होगा, जो भी होगा वो ऑटोमेटिकली ये फर्म जब अपनी जीएसटी रिटर्न यहाँ पे फाइल करेगी तो ये जो टैक्स का अमाउंट है वो यहाँ पे सिंपली आपको पास कर दिया जाएगा। सो गाइस यहाँ पे अगर मैं एक लाइन के अंदर बात करूँ तो यहाँ पे आपको अल्टीमेटली जीएसटी का एडिशनल कोई भी डिस्काउंट वगैरह नहीं मिलता। यहाँ पे सिंपली जो टैक्स का अमाउंट होता है वो सिंपली आपको एज ए क्रेडिट यहाँ पे पास हो जाता है। अब गाइस हमें ये जो क्रेडिट है वो पास हुआ है या नहीं हुआ तो हमें वो कैसे चेकआउट करना है, तो गाइस उसके लिए आपको सिंपली अपने जीएसटी पोर्टल के अंदर लॉगिन करना पड़ेगा। यहाँ पे जो भी सप्लायर होते हैं मोस्टली सभी जो है क्वार्टरली के अंदर यहाँ पे जो है अपनी रिटर्न फाइल करते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपली फाइनेंशियल चूज करना है, क्वार्टर चूज करना है और यहाँ पे आपको अपना पीरियड चूज करना है। तो जैसे कि यहाँ पे मैं जून पीरियड को यहाँ पे चूज कर लेता हूँ और सिंपली मुझे नीचे जाना है। यहाँ पे आपको मिलेगा एक जीएसटी आर टू बी का ऑप्शन जो कि क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे अपडेट होता है, तो उसको सिंपली आप व्यू कर दीजिए। सो गाइस व्यू करने के बाद में जैसे आप यहाँ पे ऑल टेबल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी सप्लायर्स होंगे उन सभी के नाम आ जाएंगे जो आपको जीएसटी क्रेडिट यहाँ पे अवेलेबल करवा रहे हैं। सो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सोल्ड बाय का यहाँ पे जो ऑप्शन था जिसके अंदर नाम था जिन ऑफिस सॉल्यूशन का, तो जैसे यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जिन ऑफिस सॉल्यूशन का नाम आ चुका है, प्लस उसका इनवॉइस नंबर भी आ चुका है, प्लस जितना अमाउंट यहाँ पे मुझे इनवॉइस के अंदर दिखाया गया था टू सेवन थ्री सेवन उसका मुझे सिंपली यहाँ पे आईजीएसटी में एज ए क्रेडिट भी यहाँ पे मिल चुका है। तो इस तरह से आप यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं कि आपको जो भी जीएसटी का क्रेडिट मिला है। आप गाइस ये जो क्रेडिट है आपका जितना भी आउटपुट टैक्स बन रहा होगा उसके अगेंस्ट में यहाँ पे सेट ऑफ हो जाएगा। अगर आपका आउटपुट टैक्स नहीं बन रहा है तो ये जो सिंपली आपका जो क्रेडिट है वो आप आगे जो है यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। प्लस गाइस आप इस क्रेडिट को यहाँ पे एज ए कैश यहाँ पे जो है कैसे जो है रिवर्ट बैक करवा सकते हैं। सो ये थोड़ी सी और ज्यादा चीजें जो ऑब्वियसली डिपेंड करता है कि आपका किस टाइप का बिजनेस है, तो डेफिनेटली इन सब चीजों के लिए आपको अपने जो टैक्स कंसल्टेंट है उनकी यहाँ पे मदद लेनी पड़ेगी। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर आपको कंसल्टेंसी चाहिए लिंक आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Thank you guys, thank you very much.